तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो। इसमें एक frictionless wire A B है fixed on a sphere of radius R such a very small spherical slip very small spherical ball slip on this wire, the time taken by this ball to come from A to B। अब देखो A से B, यहाँ से यहाँ पर A पर एक बॉल था और वो ऐसे नीचे आएगा तो B तक आने में उसको कितना टाइम लगेगा। हम सबको पता है कि अगर ये सर्कल है, यहाँ पर एक सर्कल बना लेते हैं और ये सेंटर O है और ये यहाँ से ऐसे आ रहा है, ठीक है ना, और ये वाली जो लाइन है वो वर्टिकल वाली लाइन है, तो ये यहाँ से ऐसे एक सरफेस बनाया गया है, इस सरफेस पे यहाँ से एक बॉल चलेगा। This is the ball which move from point A to point B। तो ऐसे ये बॉल आएगा और फाइनली उसको B तक आने में कितना टाइम लगेगा, यहाँ इस पॉइंट B तक आने में, तो वही तो हमें कैलकुलेट करना है। तो देखो हम सबको पता है स्मूथ सरफेस है, इंक्लाइन प्लेन है, ठीक है ना, यहाँ से तो कोई भी एक्सेलेरेशन है इंक्लाइन प्लेन पे, सबसे पहले एक्सेलेरेशन देखो आप कितना होता है। इंक्लाइन प्लेन पे जो एक्सेलेरेशन होता है, अगर ये एंगल यहाँ पर ये वाला एंगल दिया हुआ है, ये एंगल थीटा है, ठीक है ना, तो ये एंगल थीटा है इंक्लाइन प्लेन पे, ये तो ये वाला एंगल कितना होगा नाइन्टी माइनस थीटा। और अगर यहाँ से कोई ब्लॉक स्लाइड करता है तो आपको I hope कि आपको इतना पता होगा, तो एक्सेलेरेशन यहाँ फोर्स जो होता है वो m g sine ninety minus theta होता है, और यहाँ पे जो एम जी इधर लग रही थी उसी के कंपोनेंट कर दिए और इधर आ जाएगा एम जी कॉस यहाँ से नाइन्टी माइनस थीटा। तो कुल मिला के इधर जो आ जाएगा m g ninety minus theta, मतलब एम जी कॉस थीटा इधर आ जाएगा और इधर आ जाएगा एम जी साइन थीटा, ठीक है ना। तो एक्सेलेरेशन की जो वैल्यू बनेगी वो m g cos theta divided by mass of the x mass, तो एक्सेलेरेशन is equal to आ जाएगा जी कॉस थीटा, मतलब ये जो पार्टिकल है वो जी कॉस थीटा से एक्सेलेरेट होगा इस इंक्लाइन प्लेन पे, एक्सेलेरेशन आ जाएगा g cos theta. Since acceleration constant है तो मैं सेकेंड रेस्ट से चला था, यहाँ इसकी इनिशियल स्पीड रेस्ट थी, तो मैं s is equal to U T plus half A T square लगा देता हूँ अलोंग the incline. तो डिस्टेंस चलेगा A B, initially zero, acceleration a g cos theta, तो टाइम टी का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से टाइम टी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी ए बी में टू टाइम्स का मल्टीप्लाई कर दूँ और यहाँ से g cos theta under root. अब हमारा टारगेट है फाइनली ये लेंथ ए बी निकालना। तो अगर मुझे लेंथ ए बी पता चल जाए तो ये क्वेश्चन हो जाएगा बच्चों।
तो लेंथ ए बी कैसे हम लोग पता करें, उस चीज़ को हम लोग यहाँ देखते हैं। लेंथ ए बी पता करने के लिए एक काम करते हैं, ये पूरा का पूरा टू are है, this is the two R, ये पूरा लेंथ टू are है। और सर्कल की प्रॉपर्टी से हमें पता है कि अगर मैं यहाँ से मिला देता हूँ तो ये एंगल हमेशा नाइन्टी होता है, ठीक है ना। ये पॉइंट, हाँ ये पॉइंट और इस पॉइंट को मिलाने वाली जो यहाँ एक ट्रायंगल बना है, ट्रायंगल ए बी सी, वो एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो अगर ये टू are है और ये थीटा है, तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में अगर आओगे तो लगा दोगे तुम कॉस थीटा, तो कॉस थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, बी बाई एच, मतलब A B upon two R. तो यहाँ से ए बी की वैल्यू आ जाएगी, वो आ जाएगी टू are cos theta, ठीक है ना। ये सर्कल की प्रॉपर्टी से नाइन्टी डिग्री हमेशा होता है। तो यहाँ से टाइम की जो वैल्यू आ जाएगी टू, और यहाँ से टू are cos theta यहाँ से आ जाएगा फाइनली, और यहाँ से देखोगे जी कॉस थीटा यहाँ डिवाइड, और सब कुछ अंडर रूट है, तो ये कॉस थीटा ने कॉस थीटा को ख़त्म कर दिया। मतलब अगर टाइम की जो वैल्यू देखोगे तो टाइम की वैल्यू, तो इस टाइम की वैल्यू आ जाएगी two R over g under root. Interesting बात ये है कि ये जो टाइम है बच्चों वो थीटा पे does not depend does not does not depend upon does not depend upon theta. तो ये थीटा पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है। तो अगर ये थीटा पे डिपेंड नहीं कर रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप यहाँ से कोई भी इंक्लाइंड प्लेन बना लो, सब पे जो है अगर बॉल छोड़ोगे तो सेम एक्सले सेम टाइम पे पहुंचेगा। जैसे मैंने एक इंक्लाइंड प्लेन ऐसे बना लिया और एक इंक्लाइंड प्लेन ऐसे बना लिया, एक वर्टिकली भी बना लो कोई दिक्कत नहीं, एक सीधा बना लो, एक ऐसे बना लो, एक ऐसे बना लो, या तो इस पॉइंट तक आने में, ये जो पॉइंट है लास्ट वाले पॉइंट, इस पॉइंट तक आने में सब सभी पे बॉल छोड़ोगे तो इस पॉइंट पे सभी पे बॉल आने में सेम समय लगेगा, थीटा पे डिपेंड ही नहीं करता है, ठीक ना। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा that is two R by g under root और थीटा इंडिपेंडेंट है। तो thank you, bye bye, take care.